वेल्कम बेक टू माई चैनल सोनास क्रेटिविटी दू फ्रेंड आज आपके साथ शेयर करेंगे यह देखिए इस गेट परदे का यानिकी टूरें डिजाइन का नेक्स पार्ट जिसमें के देखिए आप लोग इस तरीके से फाइनली कंप्लीट हो चुका है ठीक है अभी हमक प्रेटल रेटल नेकर है इस बार कम्प्लीट करना जिसमेंक उप करक scorner पहल बागां से ऊजिसमेयर करिए लगां लगांगे पिशलें नौ्ट यह जिसमें बांगे चेन बनानें देखिए कितना ऐसे 1 2 3 4 5 6 7 1 8 एट का चेन बना लेते हैं ठीक आप देखिए धागे को इसको थोड़ा सा खीसते हुजाएंगे इस तरीके से बल लेंगे जस्टिस के बगल से यहां पर हम बनाएंगे वन डबल क्रोश्या तो देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से सिरालती इसको निकालेंगे और यहां पर बनाया वन डबल क्रोश्या फिर से नेक्स्ट यहां पर बनाएंगे टू डबल क्रोश्या आप लोग ऐसे फिर इसमें बना लेंगे तो इसी तरीके से करते हुए हमना यहां पर देखिए 1 2 3 4 5 6 7 और 8 एट चेन बनाएंगे ठीक है आगे कैसे क्या करना है तो इसको लेते हुए में यहां पर एट चेन बनाएंगे ठीक है अब यहां से देखिए 1 2 3 का चेन लिया और इधर टार्ण हो गया अब यहीं पर जस्टिस की बगल से यहां पर इसी स्पेस से वन डबल क्रोश्या बनाया और चेन के लेकर के टू बीच में बढ़ाना चाहते हैं थ्रेड पतला है तो अब बीच में भी थ्रेड एक डिबल क्रोश्या बढ़ा सकते हैं देखिए इसी तरीके से हर एक रो में इसको बना के कम्प्लीट करना है सेम यही अपलाई करना है ठीक है बिलकुल भी अलग नहीं है अब लास्ट में भ ठीक है और फिर से वन डबल क्रोश्या बीच में अगर आप चाहते हैं तो एक और बढ़ा सकते हैं वरना वह आपके पड़ी है कि आप बढ़ाते हैं की नहीं इस तरीके से बागी सब में सिंगल बन डबल क्रोश्य बनाई एगा और लास्ट में फरस्ट में वन डबल परके सथी हreं चपकों करके सब्सक्राइब लगा सब्सक्राइब intentar ने हिएuster करें नर्स चबंडे क्या उन्हों किया सकते हैं तो 15356ब Salford नहीं उनल वर बनाने तो देखें में आपको बहाना और फंदा बढ़ाली जिएलिगा वर्ना साइट साइट से इक बढ़ेगा इधर वन डबल क्रोशे बढ़ेगा इधर भाइंगे ठीक है तो इसे तरीके सिसको कम्प्लीट कर लेते हैं यहां पे कट कर देंगे ठीक है तो इसको भी संह dek collect हो चुका है इस तरीके से ए अप לגग यह लगँ सब्सक्राइब इसको बना लिए ठीक है यह ली जो यह बेना हुए सकर टाइप में इसको बना के कॉप्रीट करनाने bob army w में बनाने हैं मैंस थ्रेड को इस तरीके से दो उंगली ओंपर करेंगे ठीक है और इस तरीके से पट्रेड को इसमें से निकालेंगे यह सहिं dane और इसमें से इस तरीके से नॉट लगा के इसको इकालें अब देखी क्या करना है फ्रेंट्स अब हमको यहाँ पे half double crochet अबनाना है पूरे में ठीक है तो इस तरीके से बल लेती हो जाएंगे और ये इस तरीके से one ठीक है फिर ये हो गया two फिर ये हो गया three four five ठीक है six ये देखिए six हो गया seven इस तरीके से तो ये हमने seven बना लिया फिर यहाँ पे eight बना लेते हैं nine और ये ten eleven इसी तरीके से हम इसको राउंड शेप में कवर करके फिर आपको दिखाते हैं ठीक है पूरा राउंड को यहां half double crochet बना लीजिए गया यानि कि slip stitch से भी आप इसको cover कर सकते हैं ठीक है में वन्डबल भाषे देखे वंडबल क्रोशे लिए सब में वन्डबल क्रोशे बनाया फिर नेक्स्ट मुर्डबल क्रोशे बनाना है तो इस रोह को ही बार कैसी क्या करने फिर इसकी ओठ्लाइनिंग करेंगे फ्रेंड्स ग्रिन कशलर के से तो फाइनली ऐसे सारा हमें कम्प्लीट करते जाना है बहुती इजी बहुती सिंपल सा पैटर्ण ने ठीक देख सकते हैं यहां पे इसको किस तरीके से बना रहा है यहां पे देखिए कहीं पिर सब में देखें सिंगल सिंगल हाफ डबल कुरोशिय बना दिया है तो सेम इसी प्रोजेक्ट को एसे ही पूरा करेंगे तो देख सकते हैं आप लोगvir क्रोश्यआ थिर पूरा राउंD करोश्या के पीर हुआ यहाँ जादो क्लोंड जायां जादो कर नहीं थर्फ है तो इस तरह किसे इतना ही हमें दिखाना है तो इतना ही बना के आप कंप्लीट कर सकते हैं तो चलिए फाइनली देख लेते हैं किस तरी तो चलिए यहां पर नॉट लगाया धागे को यहीं पर हम ऐसे कट कर देते हैं ठीक है तो देख सकते हैं आप लोग अब हमको इसमें दूसरा कलर लगाना यह इसका सिध्धा साइड है ठीक है और वह बैक साइड देखिए ऐसे लगेगा यह इस तरीके से मुकुट में इस तर किया गया ठीक है दिख सकते हैं आप लोग तो ग्रिन कलर के थ्रेड से किया गया तो इसके लिए देखिए ग्रिन कलर का थ्रेड लेंगे सबसे पहले एक नॉट लगाएंगे सिंपल जिस तरीके से आप लगाते हूं लगा देजिएगा और जिस तरीके से मैं लगाती हूं तब यहां से स्टार्ट करेंगे देखिए यहां से जो स्टार्टिंग है यहां से स्टार्ट करेंगे यहां से नॉट लगाएंगे हम लोग सबसे पहले और धागे को इस तरीके से कर देंगे ठीक है और देख सकते हैं आप लोग यहां से बल लेती हो जाना है और यहां पर इसको कम्प्रीट करना देखिए ठीक है ना दिख रहा होगा आपको इदम तो देखिए इस तरीके से तो सब में हमें हाफ डबल क्रोशिया करना है फ्रेंड्स और उसके बाद से यलो से इसको रॉंडप करना है फिर यह कम्प्रीट हो जाएगा फाइनल फिर आपको इसको स्टिच करेंगे और किस तरीके से इसको हम डैकोरेट करेंगे क्योंकि आज की वीडियो में बस इतना ही शेयर करना था फ्रेंड्स नहीं तो वीडियो काफी लगते इसको इसकी आउट लाइनिंग भी हमने देखिए हाफ डबल क्रोशिया बनाती हुए कर लिए दिख फिर यलो कलर लेंगे सबसे पहले इस तरीके से स्लिप नॉट लगाएंगे यानि कि नॉट लगा लेते हैं जिस तरीके से आप लगाते हूं लगा लीजिएगा और जिस तरीके से मैं लगाती हूं लगा लेती हूं ठीक अभी स्टार्टिंग हम यहां से करेंगे देखिए यह इस तरीके से नॉट लगाएंगे दिख सकते हैं आप लोग ऐसे नॉट में कितने कि आ पहले बनाया है डिख सकते हैं कि तो वान टू थी फॉर फाइफ पे इस्टिश कर दिया है गैप इंग सकते हैं आप लोग थोड़ी धूरी कि 3 बीच में 2 अच्छी। देख सकते हैं यहां पर यहां से यहां तक यहीं स्पेस की दूरी है बस वन टू थ्री ठीक है फूर और यहां से यहां तक की ठीक है यह स्लिप स्टिच लगाईए यह इस तरीके से स्टिच करिए तो यह आपके उपर डिपैंड है ठीक है फिलाल स्लिप स्टिच नहीं कि यहां पर टिया से शी कालना है कर यहां तो घुञा, शी कि वान टू त्रीों, फिर आप से बनाएंगे सेम तो बहुत ही इजी बहुत ही स्वेंपलाए फ्रेंटस जहां समझ में नहीं हाएगा महां एक आपो लोग कमेंट्स करिए तो मैं आपको फिर से कोशिश करूंगी या ठीक है तो यहां से आप लोग देख सकते हो यह हमने बना लिया फिर 1 2 3 4 और फिर नेक्स्ट यहां पर करके इस तरीके से भी इस्टिच कर सकते रेखित जो इस ट्याइप में फिर 1 2 3 4 है नुस्तरीके से फिर बरलेते हो जाके से थाद के थार्ड़ वाले में यहां से स्लिप इस्टिच लगा दिजे देखिए यह इस feeling इस तरीके о्ड़ के सकते हैं और है लोग इस ट्रीके से इस तो यहां पे बीच में टू का गया फ़ी ज्यादा मैंने कर दिया यहां पे तो कोई नहीं भी इसको सही कर लेते हैं फिर ऐसे बल लेते हुजाते हैं यहां पे देखिए बीच में दो आ गए न यह इस तरीके से देखिए फिर वान टू थ्री फॉर फिर बल लेते हुजाए औ और फिर इन दोनों के बीच में बना लीजिए ऐसे टू थ्री फोर फिर दोनों को स्किप करते हुए यहां से बनाईए इस तरीके से ठीक है यह ऐसे तो फ्रेंड्स इसी तरीके से पूरा इसकी आउट लाइनिंग करने देखिए थोड़ा इस तरीके से हो रहा है थोड़ी इस तरीके से बनाके हम आपको दिखाते हैं समय तरी किसम निंग नीघ कर ली निए चैना प्यारा आसकी वीडियों में देखिए यह एमने फाइनली यह कमप्लीट कर लिए धागे को इसे पर कट कर देते हैं नॉट लगाएंगे हो गया इनका मुकुट क्या पीछे का साइड का ठीक है और इसको आप जिस तरीके से इसको इस तरीके से फैला देते हैं और जब इस्टीच करेंगे न तो फैंडली देख सकते हो आप लोग इतने पी यह आएगा तो यह पूरा राउंड यह ऐसे इनका यह कवर हो जाएगा ठ जबाने साथिट करेंगे नौज बाकी सब आपको आपको वाद में नेक्स वाले वीडियों बisimक टैलने करा कि सामयाव है इस तरीके से बीडिट करेंगे ठीक है आइस बनानी पड़ेंगी नोज के उपर यह थोड़ा सा डेकोरेड करना पढ़ेगा जैसे就到 इसमिक किया है देख सकते हो आप लोग इस तरीके से आइस बनाई है नोस को पर यहां भी बनाएंगे तब जाकि यह फाइनली कंप्लीट हो जाएगा फिदर से इसको भी स्टिच करना पड़ेगा यह देख सकते हैं यहां पर नौट लगा लगा किस तरीके समने इसको स्टिच किया है तो यह सारा इसे तरीके से स्टिच करना पड़ेगा ठीक है तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो संदाती तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा चैनल पर न्यू होने तो सब्सक्राइब कर लिजिएगा बैल आइकन को प्रेस क कज दो ँिए करते हैं